गुड मॉर्निंग my students, आज मैं बात करने वाला हूं मीन मीडियन मोड में। टॉपिक है मीडियन फॉर ग्रुप्ड डाटा। ठीक है, तो ग्रुप्ड डाटा के लिए मीडियन हमको फाइंड आउट करना है, तो फाइंड आउट करना है तो क्या-क्या जरूरी होता है उसके बारे में बात करें। ठीक है, चलिए आइए देखिए, पहला में होना चाहिए क्या, क्लास इंटरवल। क्लास इंटरवल किस फॉर्म में होना चाहिए, एक्सक्लूसिव फॉर्म में होना चाहिए। ठीक है, एक्सक्लूसिव फॉर्म का दूसरा नाम होता है कंटिन्यूअस फॉर्म। देखिए ए से बी है, देखिए लेफ्ट साइड को लोअर लिमिट कहते हैं, राइट साइड को अपर लिमिट कहते हैं। तो चलिए यहां अपर लिमिट बी से लास्ट हो रहा है तो फिर बी से स्टार्ट हो जा रहा है, सी से तक लास्ट हो रहा है, फिर सी से स्टार्ट हो रहा है। कहने का मतलब होता है कंटिन्यूअस जा रहा है। देखिए फाइव टू टेन, फिर टेन से स्टार्ट हो रहा है फिफ्टीन, फिर फिफ्टीन से स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी, और इस तरीके से चलता रहेगा। इसी को हम कहते हैं एक्सक्लूसिव फॉर्म। क्लियर है। लेकिन अगर क्वेश्चंस आ जाता है, देखिए अगर if class interval, C I मतलब क्लास इंटरवल शॉर्टकट लिखे हैं, इन इंक्लूसिव फॉर्म में हो यानी कि डिसकंटिन्यूअस फॉर्म में हो, ठीक है, तो उसको हम चेंज करेंगे एक्सक्लूसिव फॉर्म में, यानी कि कंटिन्यूअस फॉर्म में चेंज करके ही सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं। देखिए फ्रीक्वेंसी एफ आई होता है, फिर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी सी एफ से इंडिकेट करेंगे। देखिए फोर में लोअर लिमिट है एल से इंडिकेट करेंगे, और फाइव में है क्लास साइज या क्लास विथ, उसको एस से इंडिकेट करना है। ठीक है, चलिए इतना तो समझ गए। चलिए इसको नोट कीजिए और आगे की तरफ बढ़ाते हैं, टाइम कम लेंगे और बताएंगे बहुत ज्यादा। चलिए इसको नोट कीजिए। फाइंड मीडियन, मीडियन निकालना है जिसको एम ई से आप इंडिकेट करेंगे। ठीक है, देखिए मार्क्स है twenty, thirty, thirty, forty, forty, fifty, fifty, sixty, sixty to seventy, seventy to eighty, eighty to ninety. Clear है। अब देखिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को जनरली हम फ्रीक्वेंसी लेते हैं। क्लियर है। तो चलिए हम इसको इस तरीके से बना देते हैं फोटो। देखिए फोटो हम इस तरीके से बना देते हैं। तो यहां पर लिखते हैं मार्क्स जो है ना वो क्लास इंटरवल जैसा है, तो चलिए यहां पर लिख देते हैं क्लास इंटरवल। ठीक है, क्लास इंटरवल, तो क्लास इंटरवल लिख देते हैं यहां पर। क्लियर है। चलिए जल्दी जल्दी लिखना है। और देखिए इसके बाद हमने क्या बोला था कि फ्रीक्वेंसी का होना जरूरी है, तो चलिए यहां पर लिख देंगे फ्रीक्वेंसी। तो एक चीज मैं बता दूं कि फ्रीक्वेंसी को एफ आई से इंडिकेट कर रहे थे। क्लियर है। अब हम जाएंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में। चलिए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, चलिए लिख देते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ठीक है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को किसे इंडिकेट करेंगे, सी एफ से। ठीक है, याद रखें सी एफ से ही इंडिकेट करेंगे ताकि हमको पूरा क्लियर पता चलेगा। ठीक है, अब सुनिएगा, चलिए यही तक तो पता है, यही तक होना चाहिए। चलिए अब हम तुरंत जल्दी जल्दी लिखेंगे ट्वेंटी टू थर्टी, चलिए हो गया, thirty to forty, thirty to forty, forty to fifty, Fifty to sixty, sixty to seventy, seventy to eighty, eighty to ninety. चलिए, यानी कि हम लोग पहुंच चुके हैं, है ना जी। तो कहने का मतलब यहाँ फ्रीक्वेंसी है पाँच, फाइव है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी है और सेवन है, एट है एंड टेन है। क्लियर है। चलिए यहाँ तो देखिए हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं, सुनिएगा ध्यान से। फाइव है, फाइव लिख दिए। अब इसको तिरछा तिरछी जोड़ते हैं, ठीक है। तो देखिए फिफ्टीन में फाइव ऐड करेंगे तो कितना होगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी में तो ट्वेंटी फाइव ऐड करेंगे तो फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में ट्वेंटी ऐड करेंगे तो सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव में सेवन ऐड करेंगे तो सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में एट ऐड करेंगे तो एटी, एटी में टेन ऐड करेंगे तो नाइन्टी, ठीक है। तो कहने का मतलब होता है कि इस टोटल को सम करेंगे ना तो नाइन्टी ही आएगा, ठीक है। तो सुनिएगा, एफ आई क्या है ना, तो सिग्मा एफ आई, देखिए यहां पर लिखे हैं फाइंड सिग्मा एफ आई। चलिए, तो यानी कि ऐड किए तो कितना आया नाइन्टी। और इसी को हम कहे हैं कि एन मानते हैं, तो यहीं पर आप लिख देंगे क्या, एन। क्लियर है, ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, बिल्कुल समझ में आ रहा है ना। सुनिएगा, अब क्या कर रहे हैं कि N by two, N by two करेंगे, लिखे हैं तो चलिए एन बाई टू करें, जहां एन बाई टू करें तो नाइन्टी बाई टू होगा, होगा ना जी। तो चलिए फोर्टी फाइव, तो एन बाई टू का वैल्यू कितना आया, फोर्टी फाइव। क्लियर है, बिल्कुल समझ में आ रहा है, फोर्टी फाइव। अब जब एन बाई टू का वैल्यू आ गया है फोर्टी फाइव, तो गो इन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, तो देखिए ग्रेटर लिखा है ना, तो एन बाई टू से, तो एन बाई टू से बड़ा, एन बाई टू से तो किसमें जाना है जी, गो इन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। अब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में आइए कि फोर्टी फाइव से बड़ा कौन है, तो फोर्टी फाइव से बड़ा सिक्सटी फाइव है, ठीक है। तो यहां पर ऐसे लिखना है, तो देखिए एन बाई टू कितना है, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से ग्रेटर कौन है, सिक्सटी फाइव है, है ना जी, सिक्सटी फाइव। चलिए अब हम सिक्सटी फाइव में आ चुके हैं। अब कह रहे हैं कि B go in cumulative frequency, तो B go in corresponding class, तो अब इसका कोरस्पॉन्डिंग क्लास में जाएंगे, तो इसका कोरस्पॉन्डिंग क्लास कहां है, ये है, है ना जी। तो देखिए कोरस्पॉन्डिंग क्लास ऑफ, यहां पर लिखना पड़ेगा कोरस्पॉन्डिंग क्लास ऑफ सिक्सटी फाइव। तो चलिए फिफ्टी सिक्सटी आ गया, यहां पर लिख देंगे फिफ्टी सिक्सटी, ठीक है, पूरा बिल्कुल समझ में आ रहा है ना। अब देखिए इसको हम कहते हैं लोअर लिमिट और इसको हम कहते हैं अपर लिमिट, क्लियर है ना। तो लोअर लिमिट का हमने बोला था कि देखिए लोअर लिमिट इंपॉर्टेंट है, है ना जी। तो चलिए एल इक्वल टू फिफ्टी आ गया। अब क्लास साइज यानी कि upper limit minus lower limit होता है। तो चलिए क्लास साइज को किससे इंडिकेट किया जी, एच से। तो एच इक्वल टू सिक्सटी में से फिफ्टी माइनस कीजिए, कितना आएगा, टेन। चलिए टेन लिख दिया। और देखिए इसी से हमको मिलता है फ्रीक्वेंसी, यानी कि ये फ्रीक्वेंसी कर्व में आइए, फ्रीक्वेंसी में तो 20 है, तो चलिए फ्रीक्वेंसी कितना आ गया 20, यानी कि ये पता चल गया। देखिए इसके बाद क्या करेंगे कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का सिलेक्शन करेंगे। तो cumulative frequency just less than selecting value, just less than selecting value. तो हमने सिलेक्ट किसको किया है, 65 को, यही ना। देखिए यहां पर लिखा है एन बाई टू से ग्रेटर कौन है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में जाएंगे तो यही ना वैल्यू सिलेक्ट कर रहा है। तो देखिए यहाँ 65 सिलेक्ट किए ना कि 45 से जस्ट ग्रेटर, तो 65, 65 को सिलेक्शन किए, तो उससे फिर नीचे जाएंगे तो इससे इसी में नीचे गए तो क्या मिला, 45 मिला। तो यही हमारा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होगा। ठीक है, तो आइए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हो गया 45। किस में जाना है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के लिए, तो देखिए क्यूमुलेटिव 45 है, 45 से जस्ट ग्रेटर में जाएंगे, ग्रेटर वैल्यू में जाएंगे। ठीक है, ये वैल्यू देखिए एन बाई टू का, तो ये एक और वैल्यू मिलता है, यहां पर एक वैल्यू मिलता है जो वैल्यू है 65, 65 के कॉरेस्पॉन्डिंग क्लास इंटरवल 50 टू 60 है, इसी में से फ्रीक्वेंसी सिलेक्शन करेंगे। ठीक है, इसके जस्ट पहले वाला क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में जस्ट पहले वाला होता है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ठीक है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व है तो इसके जस्ट पहले वाला तो 45 है, 45। अब क्या करेंगे, सबका सिलेक्शन हो गया तो अब अप्लाई फार्मूला, फार्मूला अप्लाई करेंगे। तो चलिए, तो मीडियन इक्वल टू क्या होता है, L plus N by two minus C F into H by F. Clear है, फार्मूला अप्लाई करेंगे। चलिए एल इक्वल टू क्या है जी, 50, चलिए 50 plus N by two equal to क्या है, तो N by two equal to forty five है, तो चलिए 45, ठीक है, minus C F cumulative frequency कितना है, 45 है, चलिए 45, और ए एफ कितना है, 20 है, चलिए 20, एच कितना है, तो एच है यहां पर 10, चलिए हमने लिखा 10। ठीक है, तो चलिए 45 45 कैंसिल हो गया, जीरो हो गया, यानी कि ये टोटल पार्ट जीरो हो गया, तो कितना बचा, m equal to 50। This is your answer. ठीक है, तो मीडियन निकाल, निकाला जाएगा इसी तरीके से, बहुत ही आसान है, इसको नोट कर लीजिए।